हर हर महादेव दोस्तों, आज का राशिफल, नौ जून, दो हजार चोबीस, दिन रविवार, मेश राशी, आज का दिन आपके लिए सांसारिक सुख सुविधाओं में वृध्धी लेकर आएगा। आज किसी नए काम में रुची जागरित होगी और धार्मिक कार्यक्रम में शामिल भी होगे। आपको किसी भी काम में गोपनियता बनाए रखनी होगी, अन्यता परेशानी हो सकती है। निजी कार्यों में आपकी रुची और बढ़ेगी। आज आपको सिस्टम में कोई बड़ा लाभ मिलने से मन प्रसंद रहेगा। आज आटे की लोई में चना दाल, गुड़ और हल्दी डाल कर गाय को खिलाते हैं तो आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा। शुब रंग होगा लाल और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है। नब्बे प्रतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है। व्रिशब राशी व्रिशब राशी वालों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा। भाईयों के बीच भाईचारे की भावना मजबूत होगी और भावनात्मक मामलों पर नियंतरन रखने में सक्षम होगे। अगर आपका विश्वास मजबूत रहेगा तो आप कोई बड़ी उपलब्धी हासिल कर सकते हैं। साजेदारी में कोई भी काम करने में आपकी पूरी रुची बनी रहेगी। नौकरी पेशा जातकों को आज आमदनी में वृद्धी के अच्छे अफसर मिलेंगे। आज किसी निर्धन व्यक्ति को धन का दान कर दे तो। आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा। शुभरंग होगा पीला। और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है। 93 प्रतीशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है। मिथुन राशी मिथुन राशी वालों के लिए आज का दिन आत्म विश्वास से भरा रहने वाला है। आप कोई नई संपत्ती खरीज सकते हैं और परिवार के साथ पिकनिक आदी पर जाने की योजना बना सकते हैं। आपको रिष्टेदारों से पूरा सहियोग मिलेगा। आपको एक के बाद एक लाभदायक अफसर मिलते रहेंगे, जिसका अनुसर्ण करके आप अच्छा मुनाफा कमाने में सफर रहेंगे। आज भगवान विष्णों के मंदिर में चने की दाल और गुड़ पीले कपड़े में बांध कर चढ़ाते हैं, तो आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा, शुभरंग होगा आस्मानी, और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है। 85 प्रतिशत, बहुत अच्छा भाग्य, आपके साथ बना हुआ है। करक राशी, करक राशी वालों के लिए आज का दिन अन्य दिनों की तुलना में बहतर रहने वाला है। आपके सारे रुके काम बनने लगेंगे और आज का दिन आपका मानसम्मान बढ़ाने वाला रहेगा। आर्थिक गतिविधियों को बढ़ावा मिलेगा। आपके कुछ दोस्त आपको निवेश से जुड़ी किसी योजना के बारे में बता सकते हैं, जिसमें पैसा लगाना आपके लिए बहतर रहेगा। आज पूजा घर में हल्दी की माला लटकाएंगे तो, आपका दिन और भी ज्यादा बहतर होगा। शुभरंग होगा मरून और भाग्य का मीटर आपको नमबर दे रहा है। 72 प्रतीशक उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है। सिन्ह राशी सिन्ह राशी वालों के लिए आज का दिन मध्यम फलदाई रहने वाला है। समझदारी और संतुलन के साथ आगे बढ़ेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। आप पारमपरिक कारियों में उलजे रहेंगे और सेहत की वजह से परिशान रहेंगे। अगर आप निवेश करना चाहते हैं तो किसी विशेशग्य की सलाह अवश्यले अन्यथा आपको हानी हो सकती है। आज केले के पेड की पूजा करें और गरीबों को पीले वस्त्र एवं भोजन दान करते हैं तो आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा। शुभरंग होगा हरा। और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है। 68 प्रतीशत मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है। कन्या राशी कन्या राशी वालों के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। कोई बड़ा लक्ष्य हासिल होने से खुश रहेंगे और महत्वपूर्ण कार्य समय पर पूरे होने लगेंगे। आपको कोई भी जोखिम भरा काम नहीं करना चाहिए, अन्यता परेशानी हो सकती है। यदि आपने घर या बाहर किसी से कोई वादा किया है, तो उसे पूरा करना होगा। नए संपरकों से आज आपको लाब होगा। आज भगवान विश्नो के मंदिर में चने की दाल और गुड़ पीले कपड़े में बांध कर चढ़ाएंगे तो। आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा। शुभरंध होगा सफेद। और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है। सत्तर प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है। तुला राशी तुला राशी वालों के लिए आज का दिन फायदेमंद रहने वाला है। सरकारी योजनाओं का लाभ मिलेगा और आयके नए स्रोत भी प्राप्थ हो सकते हैं। किसी भी यात्रा पर जाते समय अपने मातापिता का आशिरवाद अवर्ष लें। पैत्रिक संपत्ती से जुड़े मामले में आपको जीत मिल सकती है। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बहुत ही फलदायक रहने वाला है। आज केले के जड़ को पीले कपड़े में बांध कर गले में धारन करते हैं। आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा। शुभरंग होगा कत्थई। और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है। 75 प्रतीशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है। व्रिष्चिक राशी वालों के लिए आज का दिन महत्वपूर्ण रहने वाला है। आप अपनी दीर्ग कालिक योजनाओं को आगे बढ़ाएंगे और भाईयों से मदद भी मिलेगी। कुछ मामलों में आप बिना जिजक आगे बढ़ेंगे। व्यापार में आप अपना काम कल पर ना टालें नहीं तो बाद में परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। आप अपने काम से ज्यादा दूसरे लोगों के काम पर ध्यान देंगे। आज केले के पेड की पूजा करें और गरीब कन्याओं को दान करते हैं तो आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा शुभरंग होगा नारंगी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 73 प्रतीशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है धनुराशी धनुराशी वालों के लिए आज का दिन सामान्य रहने वाला है आपके कुछ जरूरी कार्य अटक सकते हैं जिसकी वजह से परिशानी हो सकती है नौकरी पेशाजातकों सहकर्मियों पर बहुत सोच समझकर भरोसा करना होगा और काम में स्पष्टता बनाए रखनी होगी व्यापारी उधारी में माल देने से बचें अन्यथा हानी की आशंका बन रही है आज नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाब करते हैं आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा शुभरंग होगा बादामी और भाग्य का मीटर आपको नमबर दे रहा है 63 प्रतीशत मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है मकर राशी मकर राशी वालों के लिए आज का दिन सकारात्मक परिणाम लेकर आएगा आपकी कुछ पुरानी योजनाओं को गती मिलने से आप प्रसंद रहेंगे जमीन, वाहन, मकान, आदी की खरीदारी का सपना पूरा होगा सुर्यदेव की पूजा करेंगे तो आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा शुभरंग होगा जामुनी और भाग्य का मीटर आपको नमबर दे रहा है 88 प्रतीशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है कुम्भराशी कुम्भराशी वालों के लिए आज का दिन मिश्रित फलदाई रहने वाला है आपको आय और व्याय के बीच संतुलन बनाए रखना चाहिए तभी आप भविश्य के लिए बजट बनाने में सफल होंगे आज गरीबों को भोजन का दान करें तो आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा शुभरंग होगा हरा और भाग्य का मीटर आपको नमबर दे रहा है 89 प्रतीशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है मीन राशी मीन राशी वालों के लिए आज का दिन अत्यंत फलदाई रहने वाला है घर और बाहर के लोगों का विश्वास जीतने में आप सफल रहेंगे आपकी कोई मनोकामना पूरी होने से मन प्रसंद रहेगा आज भगवान विश्वास का पूजन करते है तो आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा शुभरंग होगा नीला और भाग्य का मीटर आपको नमबर दे रहा है 83 प्रतीशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है